Hello to be officers, welcome to Namo ABC academy. Namo ABC academy आप सभी भावी अधिकारियों का फिर से स्वागत करती है। मैं Anushree Gupta current affair series का ये फोर्थ पार्ट लेकर आ चुकी हूँ। mppsc का एग्जाम हो चुका है, मेंस की तैयारी करनी है। मेंस की तैयारी करने के लिए Current affairs एक बहुत ही ज्यादा मेजर रोल प्ले करेंगे। तो बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, Which Indian state has recently hit by avian flu? Bharat का ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें एवियन फ्लू की बीमारी आ चुकी है? ऑप्शंस हैं उड़ीसा, झारखंड, केरला या बिहार। उड़ीसा, झारखंड, केरला या बिहार। एवियन का मतलब होता है बर्ड। बर्ड फ्लू हाल ही में ज्यादा, बहुत ज्यादा चर्चा में है। इसका सही आंसर है केरला। केरला में फर्स्ट एवियन फ्लू रिपोर्ट हो चुका है। केरला सरकार ने निर्देश जारी कर चुके हैं कि जितना भी, अ, बर्ड से रिलेटेड, एवियन से रिलेटेड कूड़ा, चारा या अंडा मांस है उसको नष्ट किया जा, अ, जा, अ, किया जाना चाहिए। तिरुवनंतपुरम में, जो केरला की राजधानी भी है, वहां पे सबसे पहला ये एवियन फ्लू, अ, रिपोर्ट किया गया था। सेकंड क्वेश्चन है, Banni grassland is found in which state? Banni grassland किस राज्य में है? तो जो भी न्यूज में होता है, जो भी अभी हाल ही में चर्चा में होता है, उससे रिलेटेड तो क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, उससे रिलेटेड ही स्टैटिक जीके भी आता है। तो ये स्टैटिक जीके का भी क्वेश्चन हो गया। तो बन्नी ग्रासलैंड किस स्टेट में पाया जाता है? असम, असम, बिहार, गुजरात या छत्तीसगढ़। तो बन्नी ग्रासलैंड पाया जाता है गुजरात में। गुजरात के कच्छ में बन्नी ग्रासलैंड पाया जाता है। ये चर्चा में क्यों है? ये चर्चा में इसलिए है कि हाल ही में अ, अफ्रीका से, अ, चीता लाए गए हैं। बन्नी ग्रासलैंड को वापस से टाइगर रिजर्व बनाने की तैयारी है। केंद्र सरकार से मंजूरी प्राप्त हो चुकी है कि बन्नी ग्रासलैंड में फिर से टाइगर रिजर्व बनाया जाना चाहिए। अफ्रीका से टाइगर्स लाए जा चुके हैं। उनकी टाइगर ब्रीडिंग के बाद, अ, बन्नी ग्रासलैंड को एक टाइगर रिजर्व बनाया जाएगा। बन्नी ग्रासलैंड है कच्छ गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India first six lane steel slag based road constructed on which national highway? Bharat की पहली छह लेन की स्टील स्लैग आधारित सड़क किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर बनाई जा रही है? तो स्टील स्लैग, स्लैग का मतलब होता है वेस्ट। तो जब भी स्टील प्रोडक्शन होता है उसके वेस्ट से जो रोड का कंस्ट्रक्शन हो रहा है वो है स्टील, अ, सिक्स लेन स्टील स्लैग। तो ये कहाँ पर बनाई जा रही है? ऑप्शंस हैं N H nine, N H six, N H fourteen या N H twenty two. National highway nine, national highway six, national highway fourteen या नेशनल हाईवे ट्वेंटी टू। तो मिनिस्ट्री ऑफ स्टील अथॉरिटी ने आर एन डी डिपार्टमेंट को मंजूरी या फंड दे दी, अ, फंड किससे हेल्प की है और, अ, steel authority of India, R N D department and C S I R मिलके India first six lane steel slag बनाया गया है, वो बनाया गया है एन एच सिक्स में। एन एच सिक्स इसका सही आंसर है। एन एच सिक्स से हजीरा एयर, हजीरा बंदरगाह तक, हजीरा बंदरगाह तक ये कनेक्ट रहेगी गुजरात सूरत में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Padmaja Naidu Himalaya zoological park is located in which state? Padmaja Naidu Himalaya zoological park किस राज्य में स्थित है? सिक्किम, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, हिमाचल प्रदेश या उत्तराखंड? सिक्किम, वेस्ट बंगाल, हिमाचल प्रदेश। वापस से ये स्टैटिक जीके का क्वेश्चन आ गया। ये न्यूज में क्यों है ये मैटर करता है, उससे रिलेटेड स्टैटिक जीके भी मैटर करता है। तो इसका सही आंसर है वेस्ट बंगाल। ये न्यूज में इसलिए है कि यहाँ से साइप्रस से, साइप्रस से टाइगर चीता लाए जा रहे हैं इस इस जियोलॉजिकल पार्क में। तो ये कहाँ पर है? वेस्ट बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has launched scheme to rent drones to low income farmers? कौन सा राज्य उन्नतिहीन किसानों को ड्रोन किराए पर देने की योजना लागू कर चुका है? राजस्थान, पंजाब, हरियाणा या गुजरात? राजस्थान, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा या गुजरात। तो ये स्कीम लाई क्यों जा रही है? ये उन स्मॉल फार्मर्स के लिए लाई जा रही है जिससे कि ड्रोन्स की हेल्प से वो अपनी फसलों पे निगरानी रख सकें, फसलों पे निगरानी रख सकें और जो भी इरिगेशन की ज़रूरत है फसलों पर, जो भी कीटनाशक अगर हो रहे हैं, कीटनाशकों का अगर हमला हो रहा है तो ड्रोन्स की हेल्प से वो निगरानी रख सके। तो इसका सही आंसर है राजस्थान। राजस्थान में ये स्कीम लॉन्च की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Global River Cities Alliance has been launched at which city? Global River Cities Alliance किस शहर में शुरू किया गया है? तो हाल ही में COP28 समिट हुई थी। इसके ऑप्शन है न्यूयॉर्क, लंदन, दुबई या सिंगापुर। COP28 हुई थी दुबई में, तो इसका सही आंसर है दुबई में। दुबई में ग्लोबल अलायंस रिवर प्रोजेक्ट चालू किया जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ? अलायंस मतलब संगठन, संगठन स्टार्ट हो रहा है किस किसके बीच में? हमारा national river Ganga, national Ganga river mission जो है उसके साथ में मिसिसिपी रिवर टाउनशिप जो कि यूनाइटेड स्टेट्स में है, उनका अलायंस हो रहा है आपस में। क्यों हो रहा है ये? To reserve our rivers for conservatism, to reduce pollution. जो नेशनल मिशन था गंगा रिवर के लिए, वो क्यों लाया गया था? गंगा रिवर को पॉल्यूशन से साफ करने के लिए, उसका कंजर्वेटिज्म करने के लिए। तो ग्लोबली रिवर्स का कंजर्वेटिज्म और पॉल्यूशन को रिड्यूस करने के लिए अलायंस हो रहा है। COP28 समिट हुई थी UAE में, UAE COP28। COP29 2024 में होनी है, जो कि होनी है अजरबैजान में। अजरबैजान में COP29 समिट होनी है, वहीं पर ये अलायंस हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who won the best director award the 29th Kolkata International Film Festival? 29 Kolkata अंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का पुरस्कार किसने जीता है? विशाल भारद्वाज, विशाल भरद्वाज, कार्लस डैनियल मालावे या अनुराग कश्यप या चेतन भगत जी ने। तो चेतन भगत जी तो अभी फिल्म इंडस्ट्री में नॉवेल्स के थ्रू आए हैं, अभी उन्होंने डायरेक्शन तो किया नहीं है, तो ये तो ऑप्शन गलत हो गया हमारा, है ना। ये मिला है कार्लस डैनियल मालावे को, कार्लस डैनियल मालावे को। बेस्ट फिल्म का पुरस्कार जो मिला है वो चिल्ड्रन ऑफ द नोबडी को मिला है, children of the no. Next question है, Who has been honored with the highest civilian honor of the Italy? Italy के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो पहले बात तो ये अवार्ड होता क्या है? तो इटली जो इटली सरकार ये अवार्ड देती है उन नागरिकों को जिन्होंने उस देश के लिए आर्ट, साइंस या लिटरेचर में अपना सहयोग प्रदान किया गया है। तो ये अवार्ड मिला है, पहले ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शंस हैं विद्या बालन, आमिर खान, शाहरुख खान या कबीर बेदी जी। तो जिनको अवार्ड ये मिला है, मैंने पहली बार भी, पहले भी ये वीडियो में चर्चा की थी, हैशटैग मेलोडी, है ना, इटली के जो प्राइम मिनिस्टर हैं जॉर्जिया मेलोनी, उन्होंने भी अपनी स्पीच में हैशटैग मेलोडी मेंशन किया है। तो इसका सही आंसर है कबीर बेदी। कबीर बेदी जी को ये अवार्ड दिया गया है, highest civilian honour of the Italy. ये उनको क्यों मिला है? तो कबीर बेदी जी ने 1976 में इटली में एक शो किया गया, एक शो किया था जिसका नाम था संदोकन। 1976 में उनके सहयोग के लिए इटली सरकार ने अभी ये अवार्ड दिया गया है। Award order of merit of the Italian, क्या नाम है उसका? Order of merit of the Italian. ये इटली का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड होता है जो मिला है कबीर बेदी जी को। Prime minister Giorgia Meloni. Which bank has launched the Nari Shakti saving account? किस बैंक ने नारी शक्ति सेविंग अकाउंट योजना चालू की है? ऑप्शंस हैं bank of India, state bank of India, Punjab national bank या आईसीआईसीआई बैंक। तो नारी शक्ति सेविंग अकाउंट है क्या? नारी शक्ति सेविंग अकाउंट उन फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट, आर्थिक आर्थिकली जो मतलब आर्थिक उसमें मजबूत हैं वो औरतें फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट हैं, उनके लिए योजना चालू की गई है। इससे होगा क्या? सबसे पहले तो अगर आप अपना सेविंग अकाउंट खुलवाते हैं वहां पर, तो आपको ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट सेविंग में ज्यादातर मिलता नहीं है हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट 1.75 या 2.75 तक मिलता है। तो यहाँ, यहाँ पे उनको ज्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। एक लाख रुपए से ज्यादा करेंगे तो 2.95 तक रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। अगर आप लोन लेंगे, रिटेल लोन लेंगे, होम लोन लेंगे, तो उसमें आपको कंसेशन मिलेगा, वेव ऑफ हो जाएंगे आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो ये योजना चालू की गई है बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। जो फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट विमेन है उनके लिए योजना चालू की है। आज के वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है, Vajra Prahar 2023 military exercise was held in which state? Vajra Prahar 2023 सैन्य अभ्यास किस राज्य में आयोजित किया गया था? तो वज्र प्रहार एक्सरसाइज चालू की गई थी 2010 में।
2010 में इसकी शुरुआत हुई थी। ये किन दो देशों के बीच में होता है? ये होता है अमेरिका और इंडिया के बीच में। जैसे मैंने पहले भी वीडियो में आपको बताया था कि विनबैक्स जैसे होता है इंडिया और वियतनाम के बीच में, तो ये मेन पर्पस, ये एक्सरसाइजेस होती क्यों है दो देशों के बीच में? दोनों देशों, दोनों देशों की सेनाओं के बीच में ये एक्सरसाइजेस होती हैं, जिससे कि टेक्निकल टैक्टिक्स आपस में शेयर कर सकें, विचारों का आदान प्रदान हो सके। तो ये होता है इंडिया और अमेरिका के बीच में। 2010 में चालू किया गया था और इस बार हो रहा है मेघालय में। मेघालय इसका सही आंसर है। वज्र प्रहार एक्सरसाइज होती है इंडिया और अमेरिका के बीच में। ये था आज की सीरीज का, आज के वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। इसी तरह से मैं वीडियोस लाती रहूंगी और इम्प्रूवमेंट के साथ। आशा करती हूँ आपको ये पसंद आ रहा होगा। जो भी आपको राय देनी है वो कमेंट में जरूर दें। तब तक लाइक, शेयर, कमेंट और मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.